Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम लोग Class 9th के Monthly Examination October 2024 के संपूर्ण सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव का आंसर की जानने वाले हैं। इसमें हम लोग साइंस के संपूर्ण जो है आंसर की जानेंगे, तो आप सभी अंत तक बने रहेगा और अपना अपना जो है आंसर मिलाते चलिएगा। और यहाँ पे आज का फर्स्ट नंबर प्रश्नोत्तर पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस संबंध से द्रव्यमान जो है प्राप्त होता है। तो इसमें हम लोग बल अपन जो है फोर्स अपन जो है एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. Answer आप सभी मिलाते चलिएगा। और यहाँ पे दाब का जो है वह मात्रक क्या होता है, देखिए वैसे दाब का मात्रक जो है पास्कल होता है, बट पास्कल तो ऑप्शन में दी या नहीं गया है, तो लेकिन इसका मात्रक जो है न्यूटन प्रति जो है वह मीटर स्क्वायर होता है। ये ऑप्शन नंबर डी में दिया गया था, यहाँ पे डी नहीं दिखाई दे रहा होगा, तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, ये भी याद रखिएगा दोस्त। तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसका राइट आंसर होता है ये कि दाब और बल और क्षेत्रफल में संबंध क्या होता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो ये दाब बराबर होता है बल अपन क्षेत्रफल यानी कि प्रेशर अपन जो है फोर्स अपन एरिया होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्नोत्तर पूछा गया था दोस्तों कि बंद द्रव के किसी भी भाग पर डाला जाए डाला डाला गया दाब की सभी दिशाओं के समान रूप से जो है होता है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि पास्कल के नियम में जो है बताया गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सत्य है, तो हम सभी दोस्त जानते हैं कि बल बराबर होता है द्रव्यमान अप गुणे त्वरण होता है, यानी कि ए बराबर क्या होता है तो वह एम ए होता है। तो द्रव्यमान गुणे त्वरण हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे जो है सिक्स का राइट आंसर क्या होगा कि पानी का घनत्व क्या होता है। देखिए पानी का जो घनत्व होता है वह होता है एक के जी प्रति मीटर क्यूब। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है, तो घनत्व का जो एसआई मात्रक होता है यह होता है के जी प्रति मीटर क्यूब। इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे सीधे तौर पे यहाँ पे सिक्स और सेवन से मिला सकते हैं, तो के जी प्रति मीटर क्यूब हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए यहाँ पे चंद्रमा पर वस्तु का भार पृथ्वी पर उसके भार का लगभग कितना होता है, तो एक बटा छः गुना होता है, जो कि यहाँ पे किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, वह बस जो है डी में दिया गया था, यहाँ पे डी थोड़ा सा मिटा गया है, तो यहाँ पे एक बटा छः गुना हो जाएगा, याद रखिएगा डी। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। और यहाँ पे जो है ये प्रश्न तो देखे थे, और यहाँ पे प्रश्न देखिए कि किसी वस्तु का भार जो है कहाँ अधिक होता है, तो पृथ्वी के ध्रुव पर होता है, यानी कि at the pole of the earth. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और प्रणोद यानी कि थ्रस्ट का जो है एसआई मात्रक क्या होता है, तो थ्रस्ट का जो मात्रक होता है यहाँ पे दस का राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन होता है, यानी कि बल का जैसे मात्रक होता है उसी प्रकार थ्रस्ट का ही मात्रक होता है न्यूटन। और निम्नलिखित में से कौन से है चतुष् जो है परमाणु है, तो चतुष् परमाणु कौन हो, हो जाता है, तो ये एसओ थ्री होता है, सल्फर ट्राई ऑक्साइड हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि प्रणोद, ये तो हम लोग देखे थे कि तो इसका न्यूटन होता है, और अमोनिया जो है और इसका एसओ थ्री अमोनिया जो है नाइट्रोजन की संयुक्तता कितनी होती है? तो एन एस थ्री यानी कि तीन होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे देखेंगे प्रश्नोत्तर कि सोडियम का परमाणु द्रव्यमान तेईस है तो छब्बीस ग्राम जो है सोडियम में मोलों की संख्या कितनी होती है? यह तेईस दूनी छियालीस यानी कि दो से भाग देंगे तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और किस वैज्ञानिक के अनुसार परमाणु जो है अविभाज्य था? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होता है? हो जाएगा प्राउस्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. चौदह का हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे डॉल्टन होगा, सॉरी सॉरी यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डॉल्टन, डॉल्टन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सॉरी दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी चौदह का हो जाएगा डी दोस्त, ठीक है। प्राउस्ट के अनुसार जो है दूसरा कुछ जो है बोला गया था। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। और यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन एकल परमाणु अणु के रूप में जाना जाता है? तो आर्गन, सॉरी एकल परमाणु रूप में हो जाएगा हाइड्रोजन, क्योंकि वन एच वन होता है। तो यहाँ पे एकल परमाणु हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है hydrogen is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। सोलह का राइट आंसर क्या होगा कि सोडियम फॉस्फेट का अणुसूत्र क्या होता है? तो सोडियम फॉस्फेट का अणुसूत्र जो है वह एन ए थ्री जो है पी ओ फोर होता है, याद रखिएगा दोस्त। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है डी में दिया गया था, याद रखिएगा N A three P O four जो है इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और निश्चित अनुपात के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? Who propose the proportions. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ये हो जाएगा सत्रह का राइट आंसर यहाँ पे परावष्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यही जो है निश्चित अनुपात का नियम दिए थे, बहुत बेहतरीन सवाल है और ये सवाल बार बार एग्जाम में भी आता है। कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी एस यू थ्री के कैल्शियम की प्रतिशत कितनी होती है? तो फोर्टी प्रतिशत होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question. और यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? फास्फोरस की परमाणुता कितनी होती है? देखिए फास्फोरस की परमाणुता जो होती है वह फोर होती है, याद रखेगा। पी देखिए पी फोर होता है ना फास्फोरस, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा पी फोर, जो कि डी में दिया गया था फोर, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न की तरफ चलते हैं। और यहाँ पे ए तत्व ए की संयोजकता चार है तो ऑक्साइड का सूत्र क्या होते हैं? तो ऑक्साइड का जो सूत्र होता है ए ओ टू होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे, क्योंकि ऑक्सीजन पर जो है पाँच टू आवास होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बीस का हो जाएगा B, B is the right answer for this question. और यहाँ पे प्रश्न है कि भोजन में लौह खनिज की कमी से क्या होती है? तो एनीमिया हो गई थी है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अच्छे स्वास्थ्य की मूल शर्त क्या होती है? तो अच्छे स्वास्थ्य की मूल शर्त जो होती है वह क्या होती है? तो यहाँ पे स्वच्छ भोजन और जल, हवा, संतुलित आहार, व्यक्ति और घरेलू स्तर पर स्वच्छता, तो all of these right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसका राइट आंसर आप सभी को बताना है कि निम्नलिखित में से आ, कौन जो है शहरी सॉरी शरीर के जोड़ों को प्रभावित करने वाला रोग होता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे आर्थराइटिस होता है, यानी कि गठिया is the right answer for this question option number C. Haemophilia निम्नलिखित में से किस श्रेणी का रोग होता है? तो हीमोफीलिया जो होता है, यहाँ पे चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आनुवंशिक रोग होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, D is the right answer for this question. और यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न उत्तर पूछा गया था कि भीम का या जट जाइगेटिज में किस श्रेणी का रोग होता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस का, ये हो जाएगा option number B, B is the right answer for this hormone की गड़बड़ी से होने वाला रोग होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए फिजियोथेरेपी द्वारा निम्नलिखित में से किस रोग की तीव्रता को जो है कुछ कम किया जा सकता है? तो होता है polio is the right answer for this question, option number C. और जो भी दोस्त नए अगर जुड़े हैं तो आप सभी दोस्त से चाहेंगे कि आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न की क्षय रोग किस संक्रामक सूक्ष्मजीव के कारण होता है? देखिए क्षय रोग की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे सत्ताईस का हो जाएगा option number B, mycobacterium tuberculosis is the right answer for this question, option number B. और बार बार जो है कंपकपी के साथ तेजी बुखार होना क्या कहलाता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? अट्ठाईस का ये हो जाएगा मलेरिया होता है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे जो है उनतीस नंबर प्रश्न उत्तर पूछा गया था कि अनैतिक यौन संबंधों से जो है बिल्कुल दूर अगर किस रोग की संभावना से बचा जा सकता है? तो ये हो जाएगा AIDS, acquired immune deficiency syndrome होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पर जो है अंतिम प्रश्न उत्तर पूछा गया था कि किस रोग रोगाणु का प्रतिजैविक औषधियों का असर नहीं होता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? तो तीस का राइट आंसर हो जाएगा यानी कि virus is the right answer for this question, option number A is the right answer for this question. ये जो है इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। सेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए जो जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नई नई वीडियो में, तो अभी के लिए दोस्त जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much.